दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आज की इस वीडियो में किसान भाइयों के लिए लेकर के आया हूं एक काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट। जी हां दोस्तों, नरमा कपास के अंदर अक्सर एक रोग का सामना किसान भाइयों को करना पड़ता है, उखेड़ा या Wilt रोग जिसको अपने बोलते हैं। हरियाणवी जो किसान भाई हैं वो बोलते हैं कि नरमा जो है वो साट मार गया। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ, एक ऐसी दवाई बताने वाला हूँ जिसका उपयोग करके आप नरमा कपास में 90 परसेंट तक उखेड़ा यानी Wilt या फिर जो साट मारने की समस्या है उससे निजात पा सकते हैं। वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों यहाँ पर आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप लोग चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि भविष्य में भी आपको हर एक किसान उपयोगी अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो। चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा उखेड़ा या Wilt रोग, इसके लक्षण क्या हैं, किसान भाई कैसे इसकी पहचान करें कि जो आपका नरमा की कपास या कपास की जो फसल है उसके अंदर उखेड़ा आ चुका है। तो उखेड़ा आने के प्रमुख लक्षण ये हैं, जो पौधा है वो बिल्कुल मुरझाने लग जाएगा, पत्तियां जो सारी गिरा देगा और पीला पड़ जाता है। एक दो दिनों में यानी पूरे खेत में एक साथ ये रोग नहीं आता, शुरू में कुछ पौधों में आएगा, धीरे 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 करके आगे बढ़ता चला जाएगा। अगर किसान भाई समय पे इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो आने वाले एक हफ्ते के अंदर पूरा खेत जो है वो समाप्त हो जाता है। तो इसका लक्षण जैसा कि मैंने पहले बताया, कुछ पौधों पे दिखाई देते हैं, पत्ता पीले हो जाते हैं। यदि आप उस पौधे को उखाड़ के देखेंगे तो उसकी जड़ जो है वो काली हो जाएगी और जो साइड में ब्रांचेज निकलती है, सहायक जड़ें जो निकलती है वो एकदम से सूख जाती है, सिर्फ एक मूसला मूल बचती है, वो भी धीरे धीरे सूख जाती है। उस जड़ को यदि आप पाड़ के बीच में से दो टूक करके देखोगे तो वो भी बीच में से काली हुई मिलेगी। तो ये एक कवक जनित बीमारी है, फंगस जिसको अपने बोल सकते हैं। इसका जो ट्रीटमेंट है, कुछ ट्रीटमेंट ऐसे हैं जो बुआई से पहले आपको करने होते हैं, यदि वो नहीं किए खड़ी फसल में इसका उपचार करना है। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं नरमा कपास के अंदर उखेड़ा या Wilt रोग या जिसको जड़गलन भी अपने बोल सकते हैं, उसके नियंत्रण के कुछ उपायों के बारे में। सबसे पहले दो तीन उपायों की अपने बात करेंगे जिनको फसल बुआई से पहले प्रयोग किया जा सकता है। जैसे गर्मी में खेत की गहरी जुताई करें, उचित फसल चक्र अपनाएं, यानी जिस खेत के अंदर उखेड़ा आने की समस्या रहती है उसमें तो कम से कम दो साल तक नरमा कपास की फसल ना लें। दो साल बाद उसमें बीटी कॉटन या फिर कपास की बुआई आप करें, उससे काफ़ी हद तक उखेड़ा आने के चांस कम हो जाते हैं। इसके अलावा फसल बुआई करने से पहले जब आप ज़मीन की तैयारी करते हैं तो जिंक सल्फेट 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से ज़रूर प्रयोग करें। ऐसा करने से भी आप उखेड़ा से बच सकते हैं। इसके अलावा ट्राइको पावर 8 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज या फिर यामाटो 2 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज को उपचारित करें। अब मैं आपको दो लास्ट में उपाय बताने जा रहा हूं जो कि काफ़ी हद तक कारगर साबित होते हैं। जिस क्षेत्र में जड़गलन का प्रकोप अधिक हो वहां पे 2 किलो ट्राइको पावर प्रति हेक्टेयर की दर से 200 किलोग्राम गोबर की खाद जो कि अच्छी सड़ी गली हुई हो, या फिर आप वर्मी कंपोस्ट यानी केंचुए की खाद भी ले सकते हैं, उसके अंदर मिला लें। अच्छे से मिलाने के बाद उसको तीन दिन यानी कि बहत्तर घंटे तक छाया में ढेर बना करके रख दें और उसके ऊपर कोई बोल, जो बोरी है उसको गीली करके रखें, पर्याप्त नमी बनाए रखें, जिससे उसमें जीवों की संख्या है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। उसके बाद उसको शाम के समय पौधों के जड़ क्षेत्र के आसपास छिड़क करके निराई गुड़ाई करें या फिर सिलर या त्रिफाली वगैरह निकलवा दें, जिससे जितने भी जो जीव है वो ज़मीन के अंदर चले जाएंगे और उखेड़ा या Wilt रोग के जीवों को खा करके वो उनको नष्ट कर देंगे। और यदि खड़ी फसल के अंदर आपका उखेड़ा आ चुका है तो उसको कैसे रोकें, उसके लिए सतसुमा एक दवा आती है जो कि तीन ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, यानी कि मान लीजिए पंद्रह से सोलह लीटर की टंकी होती है जो स्प्रे करने वाली, उसमें आपको तकरीबन पचास ग्राम सतसुमा दवा डालनी है और उसके बाद पौधों में ड्रेंचिंग करनी है, यानी छिड़काव करना है, जिससे जो उखेड़ा की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी, आगे नहीं बढ़ेगा।